प्रभु जी ये मनुश्य जीवन का लक्ष भगवत धाम वापिस जाना है जब गीता में भगवान कहते हैं अब ध्यान प्रभु सुनिएगा यग्य अर्थात कर्मन्यो अन्यत्र लोको अयम कर्म बंधना यग्य अर्थात यग्य के लिए यग्य अर्थात कर्मन्यो यग्य के लिए कर्म कर अन्यत्र नहीं तो अन्यत्र लोको अयम कर्म बंधना इन कर्वों के बंधन में फस जाएगा और यग्य का मतलब यग्य वही विश्णू वेट कहते हैं यग्य ही विश्णू है जो कारे विश्णू की संतुष्टी के लिए किया आता है उसको यग्य कहते हैं तो साफ कह रहे हैं यग्य अर्थात यग्य के लिए कर्म कर नहीं तो ये करम तेरे बंधन का कारण बनेगा अब आप लोग सब क्या बोलते हो गीता में का आगया करम करे जा तो उसका मतलब बंधन में पसे जा यग्य गाइब कर दिया वाह तीसरे अध्याए के नौमेश लोक में तो भगवान सब कहने यग्य अर्थात करमन्यो और क्या कहते हैं यद दोसी जदासी यद तपसे सही कांतया तद कुर्शवा मद अर्पनम जो खाता है जो कमाता है जो दान देता है जो यग्य करता है जो तपस्या करता है इस सब फलों को मद अरपनम मुझे अरपन कर क्या गीता हिंदुस्ता ने बेड़ा गर कर दिया करम करे जा फसे जा यग्य अर्थात कर्मन्य और नेत्र लोको अयम कर्ममंदना ने तो ये लोक में बांदेंगे पहले जेल में उपर से और बांदो और बांदो कहां लिखा है गीता के अंदर कर्मन्य वाधिकारस ते मा फलेशु कदाचना उसमें भी साफ लिखा है के कर्म पे तेरा अधिकार है फ्रंदु बेटा फल पे तेरा अधिकार कर्मन्य वाधिकारस कर्म पे अधिकार मा फलेशु कदाचना फल पे कदाचन भी तेरा अधिकार न आता है वो पैसे का अधिकार कौन है तो इस श्लोक से क्या पता लग रहा है आपका अधिकार क्यों नहीं होगा क्योंकि आप दास हो और मालिक वह है आप दास हो और मालिक वह है इस श्लोक कानून की अज्ञानता का मतलब नहीं है कि कानून छोड़ देंगे क्यों जूट बोलता है अपने काम की चीजों के बारे में तो खूब जाननी कोश्च करी है न बिजनस टाट किया तो सेल टेक्स कैसे बचाऊंगा सब जुगाड करी इंकम टेक्स सब जाननी कोश्च करी हर चीजों को लाइसंस इकटे करे हैं जी कुट्ता अगर भाग जाए रेड लाइट पे तो पुलिस वाला नहीं भागता पीछे प्रुंतों अगर मनुष्य करोस कर जाए तो और बोले औरे मैं तो जानता नहीं था तो क्या बोले आप पुलिस वाला चल बताता हूं तुझे तो यम्राज भी यही कहते हैं आजा लग लाइन में बताता हूं तुझे हाँ प्रभु जी यह मनुष्य जीवन अहार निद्रा भई मैथुन के लिए नहीं मिला है सिरफ माबा पहले बच्चा पैदा नहीं हुआ तो गोड़ी बिठाने के चकर में होते हैं लड़के को ग्रेस्त आश्रम क्या होता है ABCD नहीं जानता के ग्रेस्त आश्रम किस लिए है और ग्रेस्त आश्रम कहा गया है ब्रह्मचारी को आश्रम कहा गया है वानप्रस्त को आश्रम कहा गया है सन्यास को आश्रम कहा गया है और आश्रम में पहली चीज तो भगवान की भक्ती होती है बाकी चीज़ सब सेकेंड ग्रहस्त को भी का का गया प्रहुजी अब भगवान दूर दूर तक नहीं बेटा कोई बच्चा भी करने लगे तो पागा लगा आदमी से बात करो पत्नी करतो रही है तू ग्रहस्त में नहीं है तू चौकिदार है भार पती कैसे करता है अपने जवाब तो देना पड़ेगा प्रहुजी आप मेरी बात मानो या ना मानो वो अकल मंद मानेगा मुर्ख नहीं मानेगा भगवान साथ खुदी कह रहे हैं तो इसलिए आप टीवी पर भी हमारा कारिक्रम देख सकते हैं हर अबिवार प्रहता 8 बच कर 10 मिनट पर दिशा चैनल पर देखना ना भूले हमारा कारिक्रम सफलता का विज्ञान आप इस कारिक्रम को हमारी वेबसाइट www.givgita.com.tv पर भी देख सकते हैं आप अपने प्रशन हमें भेज सकते हैं प्रशनों का उत्तर हमारे डाउट बस्टिंग सेशन्स में दिया जाएगा इस ज्यान क अंद्र दास जी द्वारा अत्यंत सरल एवं वैज्ञानिक व्याख्या इस कोर्स के डीवीडी एवं MP3 सेट को प्राप्त करने हे तू आप हमें स्क्रीन पर दिये गए नंबर 092-1053-1053 पर कॉल कर सकते हैं या contact at the rate givgita.com पर इमेल कर सकते हैं कोर्स के डीवीडी सेट को हमारे इबे पोर्टल से प्राप्त करने हे तू स्क्रीन पर दिये गए लिंक www.bit.ly forward slash give ebay पर जाएं यदि आप अपने whatsapp या email account पर श्री विंदावन चंदरदाश जी की clips राप्त करना चाते हैं तो स्क्रीन पर दिखाएगा URL www.bit.ly forward slash give sub पर जाकर subscribe करें